Hello friends, welcome to Root. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक अफ्रीका कॉन्टिनेंट के जितने भी माउंटेन रेंजेस हैं या फिर महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाएं हैं, इनको आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जो आज का हमारा ये टॉपिक होने वाला है, आपके जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, चाहे यूपीएससी का एग्जाम हो, स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, रेलवे हो, ssc हो, कोई सेंट्रल का एग्जाम हो या फिर स्टेट लेवल का एग्जाम हो, सभी एग्जाम के लिए ये जो आज का हमारा टॉपिक है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलिए सीधे टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, माउंट किलिमंजारो, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट का सबसे ऊंचा पर्वत है, है ना। यदि बात करें माउंट किलिमंजारो की या फिर किलिमंजारो की, तो ये कहाँ पर है बच्चों? ये तंजानिया में स्थित है। तंजानिया एक कंट्री है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंतर्गत यह आती है, पूर्वी Africa में ये स्थित है और यहाँ पर ही किलिमंजारो माउंटेन स्थित है। अब जो ये किलिमंजारो माउंटेन है, एक ज्वालामुखी के द्वारा निर्मित <clears throat> माउंटेन है, शांत ज्वालामुखी है ये एक प्रकार का, और अफ्रीका कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है या फिर हाईएस्ट माउंटेन पीक है, अंठान अंठावन सौ पंचानवे मीटर ऊंचाई इसकी, अंठावन सौ पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। तो यहाँ से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी। इसके अलावा चूंकि पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी है, तो जितने भी पर्वतारोही होते हैं जो क्लाइंबिंग करते हैं, उनके बीच में ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है, है ना, क्योंकि यहाँ पर क्लाइंबिंग वगैरह बहुत ज़्यादा होती है। और पूरे विश्व के जितने भी माउंटेन पीक्स हैं, है ना, जितनी भी प्रमुख चोटियां हैं, उसमें इसका नाम भी आता है, ठीक है। तो याद रखना, तंजानिया में है, अंठावन सौ पंचानवे मीटर इसकी हाइट है और नाम है किलिमंजारो, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, बार बार रिपीट होते हैं। <clears throat> देश का नाम क्या है? तो देश भी आप याद रखना, तंजानिया कंट्री का नाम है। इसके अलावा यह एक ज्वालामुखी से निर्मित पर्वत है, ठीक है। वर्तमान में ये शांत ज्वालामुखी है, ठीक है, डेड डेड वॉल्केनो है, ठीक है। तो याद रखना, एक ज्वालामुखी पर्वत है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है, माउंट किलिमंजारो विश्व का सबसे ऊंचा फ्री स्टैंडिंग माउंटेन है। Free standing mountain, free standing mountain, इसका मतलब क्या है बच्चों? यहाँ से अक्सर बच्चों को कंफ्यूजन होता है या फिर बहुत से लोगों को यहाँ पर पता ही नहीं होता कि फ्री स्टैंडिंग माउंटेन क्या होता है। क्या लिखा है यहाँ पर? माउंट किलिमंजारो विश्व का सबसे ऊंचा फ्री स्टैंडिंग माउंटेन है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाऊं, जैसे आपको पता होगा हिमालय रेंज है, है ना, हिमालय रेंज है, ये विश्व की सबसे ऊंची रेंज है। तो हिमालय रेंज में एक माउंटेन है जिसको हम बोलते हैं माउंट एवरेस्ट, है ना। ये हिमालय की सबसे ऊंची माउंटेन रेंज है या फिर माउंटेन पीक है, या फिर पूरे विश्व की भी सबसे ऊंची माउंटेन पीक है। तो इस पूरे हिमालय में एक पर्वत है जिसका नाम है माउंट एवरेस्ट या फिर या फिर वो माउंटेन पीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, जो माउंट किलिमंजारो है ये सिर्फ एक पर्वत है, है ना, और यही सबसे ऊंचा है पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट का, अंठावन सौ पंचानवे मीटर, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं।
फ्री स्टैंडिंग माउंटेन, मतलब सिर्फ ये एक ही पर्वत है माउंट किलिमंजारो, किसी श्रृंखला का पार्ट नहीं है, ठीक है, किसी पर्वत श्रृंखला माउंटेन रेंज का ये पार्ट नहीं है, एक खुद ही सिंगल माउंटेन है। तो ये आपको याद रखना है, फ्री स्टैंडिंग माउंटेन के अंतर्गत सबसे ऊंचा ये माउंटेन है, ठीक है, Africa कॉन्टिनेंट में आता है। इसके अलावा <clears throat> आपको पता होगा यहाँ से भूमध्य रेखा या फिर इक्वेटर हो पास होती है Africa से। Africa ऐसा कॉन्टिनेंट है जिससे तीनों रेखाएं पास होती हैं, कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा, ठीक है, इस प्रकार से पास होती है। तो जो ये माउंट किलिमंजारो है ये भूमध्य रेखा या फिर इक्वेटर के पास स्थित है, ये बात आपको याद रखना है। इसके अलावा चूंकि इसकी हाइट काफी ज्यादा है, अंठावन सौ पंचानवे मीटर इसकी हाइट है, इस कारण से इसके जो शिखर हैं हमेशा बर्फ से या फिर ग्लेशियर से ढके हुए होते हैं, बर्फ से ढके हुए होते हैं, क्योंकि इसकी हाइट काफी ज्यादा है। इसके अलावा इस पर्वत की ढलानों पर कहवा या फिर कॉफी की खेती भी की जाती है। तो ये कुछ अन्य पॉइंट भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितने पॉइंट मैंने आपको यहाँ बताया सारे इंपॉर्टेंट है, बार बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। चलिए अगला माउंटेन देखते हैं, <clears throat> ठीक है। इसके अलावा एक और यहाँ पर पॉइंट है, इसको माउंट कीबो के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। जो माउंट किलिमंजारो है इसे माउंट कीबो के नाम से भी जाना जाता है। यदि मान लीजिए एग्जाम में कभी पूछ लिया जा, पूछ लिया जाए माउंट कीबो किस कॉन्टिनेंट, किस महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, तो यदि आपको नहीं पता है कि किलो, किलिमंजारो को ही माउंट कीबो बोलते हैं तो आपका एक, एक नंबर यहाँ पर कम हो सकता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है माउंट कीबो किलिमंजारो का ही दूसरा नाम है, ठीक है। चलिए इसके अलावा ये इमेज मैंने यहाँ पर डाली हुई है, आप देख सकते हैं ये पूरा माउंट किलिमंजारो माउंट कीबो है, है ना। इस प्रकार से देखिए, चूंकि ऊंचाई काफी ज्यादा तो बर्फ से ये ढके हुए होते हैं इसके सिरे, ठीक है। चलिए अगला है, अगला जो Africa का एक प्रमुख पर्वत है जहां से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, इसका नाम है माउंट एटलस या फिर एटलस पर्वत इसका नाम है। कहां पर ये फैला हुआ है तो मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया, ठीक है। अब देखेंगे उत्तरी Africa या फिर उत्तर पश्चिमी Africa भी आप बोल सकते हैं, तो मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया में तीन देशों में क्रमशः इसका विस्तार है, याद रखना है, ठीक है। अब देखिए <clears throat> ये तीन देशों में फैला हुआ, तो सबसे पहले तो क्वेश्चन यहीं से आ जाता है कि जो एटलस है ये किन किन देशों में फैला हुआ है, किस कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है। तो Africa कॉन्टिनेंट के उत्तर उत्तरी Africa में ये फैला हुआ है, मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया में ये फैला हुआ है, ये तीनों देश हैं। देखिए मोरक्को है, अल्जीरिया है और ट्यूनीशिया है। अब आपको पता होगा यहाँ पर है भूमध्य सागर या फिर मेडिटेरियन सी। क्या है यहाँ पर? भूमध्य सागर, मध्य सागर, ठीक है। यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर है अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, ठीक है।
ये यहाँ पर है, आपको पता होगा, और यहाँ पर है एटलस। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो ये मैंने पेन से बनाया है इसको हम बोलते हैं सहारा डेजर्ट, सहारा मरुस्थल, सहारा रेगिस्तान, जो कि विश्व का सबसे बड़ा हॉट डेजर्ट है, गर्म मरुस्थल है, उष्ण मरुस्थल है, ठीक है। तो एटलस पर्वत बच्चों सहारा मरुस्थल को भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर से भी अलग करता है, एक प्रकार की यहाँ पर इन दोनों के बीच में बाउंड्री है। तो ये बात भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वो है माउंट टोबकल, यहाँ पर आपको मोरक्को में देखने को मिलेगी। चलिए एक एक करके हम इसकी पॉइंट भी डिस्कस करते हैं। देखिए मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया, तीनों देशों के नाम याद होने चाहिए कि उत्तरी Africa में मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया में एटलस फैला हुआ है, ठीक है। अगला पॉइंट है इसकी सबसे ऊंची चोटी अभी बताई मैंने, माउंट टोबकल इसकी सबसे ऊंची चोटी है इकतालीस सौ पैंसठ मीटर, ठीक है, four one six five metre इसकी ऊंचाई है या फिर हाइट है, ठीक है। चूंकि सबसे ऊंची चोटी है मोरक्को में ये माउंटेन पीक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई भी आपको पता होना चाहिए, याद रखना है। और मोरक्को में ये पड़ती है ना, तीन देशों में इसका विस्तार है एटलस का, जिसमें से माउंट टोबकल मोरक्को में पड़ती है, ठीक है। आगे है करीब 2500 किलोमीटर <clears throat> लंबाई में ये फैली हुई है, तो उतना इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है लेकिन थोड़ा सा दिमाग में रख लेना। लगभग इतना ही हमारा हिमालय भी है जो भारत, नेपाल, तिब्बत वगैरह में फैला हुआ है, उसकी भी लगभग लंबाई इतनी है 2400-2500 किलोमीटर। इसके अलावा जो ये एटलस है ये न्यू फोल्डेड माउंटेन या फिर नवीन वलित पर्वत का एग्जाम्पल है, है ना। नवीन वलित पर्वत, नवीन वलित पर्वत या फिर न्यू फोल्डेड माउंटेन। नवीन वलित पर्वत क्या होते हैं बच्चों? जैसे अब हमारा हिमालय है, ठीक है, हिमालय हमने कई बार पढ़ा है, तो हिमालय भी न्यू फोल्डेड माउंटेन का एग्जाम्पल है। दो प्लेटें टकराई, उसके पश्चात बीच में कोई सागर था, उसके अवसाद पर्वतों के रूप में फोल्ड हो गए, है ना। तो इस प्रकार से कोई भी नवीन वलित पर्वत बनता है। तो इसी प्रकार से जो एटलस माउंटेन है ये अफ्रीकन प्लेट और जो यूरोपियन प्लेट है ऊपर, तो इनके टकराने के पश्चात ये बने हैं। तो ये बात आपको याद रखना बना है, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो कौन कौन से क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में बन सकते हैं, कौन कौन से देशों में ये फैला हुआ है, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट टोबकल 4165 मीटर, ठीक है। और किस माउंटेन का ये एग्जाम्पल है, तो नवीन वलित पर्वत का ये एग्जाम्पल है। तो यही दो तीन चार क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं और देशों के नाम भी आपको याद रखने हैं। चलिए <clears throat> अगले माउंटेन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आपको अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप ssc की तैयारी कर रहे हैं तो 2022 के लिए ssc का हमारा टारगेट बैच बिल्कुल लाइव है, ठीक है। ssc या फिर ssc से रिलेटेड किसी एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हैं तो आप हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हमारी जितनी भी एक्सपर्ट फैकल्टी आपको गाइड करेगी, टीच टीच करेगी बेहतर तरीके से। तो करना क्या है, आपको Root एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, यहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। चलिए <clears throat> इसके अलावा बच्चों यदि आप D S S S C coupon code को यूज़ करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलेगा इस ssc के बैच में, ठीक है। तो कूपन कोड यूज़ करना मत भूलिए।
इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर मेरा बैच बिल्कुल लाइव है, आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं बेहतर तरीके से, ठीक है। चाहे वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, इंडियन ज्योग्राफी हो, ज्योग्राफी का ये फाउंडेशन बैच है जो कि आप किसी भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हो उन सभी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। फाउंडेशन बैच है एक, तो आप Root एप्लीकेशन को डाउनलोड करके डिटेल देख सकते हैं। इसके अलावा अलग अलग फैकल्टी, हिस्ट्री हो गया, साइंस हो गया, geography, arithmetic, advance, polity, English, सभी सब्जेक्ट आप अलग अलग हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ सकते हैं इंडिविजुअल, ठीक है। ये फैसिलिटी आपको यहाँ पर दी गई है, तो आप Root एप्लीकेशन को एक बार विजिट जरूर कीजिए। चलिए <coughs> देखिए, दो हमने देख लिए, किलिमंजारो जो कि सबसे ऊंची चोटी है और एटलस। अब देखते हैं माउंट केन्या, ठीक है। माउंट केन्या कहाँ है? तो केन्या यहाँ पर एक देश है, यहाँ पर ही आपको माउंट केन्या देखने को मिलेगा। 5199 मीटर इसकी ऊंचाई है। ये Africa की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है किलिमंजारो के बाद, ठीक है। किलिमंजारो की कितनी थी? 5895 मीटर, ठीक है। इसकी कितनी है? 5199 मीटर। तो दोनों की ऊंचाई याद होनी चाहिए। अफ्रीका कॉन्टिनेंट की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। ये भी एक शांत ज्वालामुखी पर्वत है, ठीक है, डेड वॉल्केनो है। चलिए डिटेल देखते हैं। यह अफ्रीका महाद्वीप की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, इक्यावन सौ निन्यानवे मीटर इसकी हाइट है, ठीक है। चूंकि दूसरी सबसे ऊंची चोटी है तो इसकी ऊंचाई भी आपको याद रखना है। केन्या, इसका माउंट केन्या नाम है और केन्या कंट्री में ही ये आता है, ठीक है। इसके अलावा यह एक विलुप्त या फिर शांत ज्वालामुखी पर्वत है, जैसे किलिमंजारो था उसी प्रकार से ये भी पर्वत है, शांत ज्वालामुखी, और ये भी भूमध्य रेखा के ही पास है, ठीक है। यहाँ से भूमध्य रेखा निकलती है तो ये भी इक्वेटर के पास है, किलिमंजारो भी इसके पास था। <coughs> यह केन्या उच्च भूमि की सबसे ऊंची चोटी है। यहाँ पर केन्या हाईलैंड उच्च भूमि है तो उसकी भी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। तो बस ये दो तीन पॉइंट याद रखना कि दूसरी सबसे ऊंची है पूरे Africa की, किलिमंजारो के बाद, केन्या कंट्री में ही आती है क्योंकि इसका नाम ही केन्या के ऊपर है, तो वहां से तो आपको पता चल ही जाएगा। बस इसकी ऊंचाई आपको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा यहाँ पर एक और आपको देखने को मिलेगा माउंट एल्गन, ठीक है। यह भी एक शांत ज्वालामुखी पर्वत है, केन्या और युगांडा, केन्या और इसका पड़ोसी देश है युगांडा, तो इनकी बाउंड्री पर आपको देखने को मिलेगा माउंट एल्गन एल्गन। तो बस इसका नाम याद रखना कि माउंट एल्गन केन्या और युगांडा की बॉर्डर पर आपको देखने को मिलता है, एक ज्वालामुखी पर्वत है, ठीक है। चलिए अगला है ड्रैकेंसबर्ग माउंटेन या फिर ड्रैकेंसबर्ग पर्वत, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पर <clears throat> Africa कॉन्टिनेंट के दक्षिण में एक देश देखने को मिलता है साउथ Africa, ठीक है, या फिर दक्षिण Africa. तो यहाँ पर ही आपको इस प्रकार से एक लंबी पर्वत श्रृंखला देखने को मिलती है जिसका नाम है साउथ Africa, दक्षिण Africa, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। देखिए ड्रैकेंसबर्ग पर्वत दक्षिण पूर्व Africa में पाया जाता है या फिर दक्षिणी Africa भी आप बोल सकते हैं। दक्षिण यहाँ पर पूर्व, थोड़ा पूर्वी क्षेत्र में, इसलिए इसको दक्षिण पूर्व डायरेक्शन बोला जा रहा है। इसके अलावा <clears throat> इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है एंटरलेन्या, हवाना एंटरलेन्या, इसकी सबसे ऊंची चोटी है चौंतीस सौ बयासी मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। तो हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन थोड़ा याद कर लीजिए, चूंकि ड्रैकेंसबर्ग के क्वेश्चन आते हैं तो इसकी सबसे ऊंची चोटी भी पता होना चाहिए। तो चौंतीस सौ बयासी मीटर इसकी ऊंचाई है, याद रखना है, ठीक है। कहाँ पर है ये? साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ही पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा लंबाई कितनी है? तो लगभग बारह सौ नब्बे किलोमीटर लंबाई में ये इस प्रकार से फैला हुआ है, ये आपको याद रखना है। और यहाँ से ही लिम्पोपो नदी का भी ओरिजिन होता है। आपको पता होगा लिम्पोपो नदी ऐसी नदी है जो आ, <clears throat> मकर रेखा को दो बार काटती है, ठीक है। अब मुझे आप कमेंट में बताइए कि विषुवत रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है। इसके अलावा भारत की ऐसी कौन सी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, इसका आप मुझे कमेंट में जरूर आंसर देना, ठीक है। तो यहाँ से लिम्पोपो नदी निकलती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा ये प्राचीन मोड़दार पर्वत का एग्जाम्पल है। जैसे अभी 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 हमने देखा था नवीन मोड़दार पर्वत, है ना, न्यू फोल्डेड माउंटेन एटलस में हमने देखा था, लेकिन ये कैसा है? प्राचीन मोड़दार पर्वत। तो इसको हम बोलते हैं अवशिष्ट पर्वत या फिर रेसिड्यूअल माउंटेन। ये क्या होता है? तो देखिए, आज चूंकि ये बच्चों विश्व के प्राचीनतम पर्वतों में आते हैं अवशिष्ट पर्वत, तो करोड़ों वर्ष पहले जब ये बना होगा तो ये नवीन वलित पर्वत था, है ना, नवीन वलित पर्वत था, न्यू फोल्डेड माउंटेन था। लेकिन चूंकि ये इतना पुराना हो गया है कि समय के साथ इसका अपक्षय अपरदन हो गया है, ठीक है, इसका क्षरण हो गया है और इसका अवशिष्ट भाग ही शेष बचा है, इसलिए इसको प्राचीन मोड़दार पर्वत या फिर अवशिष्ट पर्वत के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ अरावली है, है ना, अरावली, तो अरावली को भी हम अवशिष्ट पर्वत या फिर रेसिड्यूअल माउंटेन के अंतर्गत रखते हैं, या फिर उसको भी हम प्राचीन मोड़दार पर्वत बोल सकते हैं। तो उसको उससे कंपेयर करके आप इसको पढ़ सकते हैं। तो याद रखना है ड्रैकेंसबर्ग पर्वत। इसके अलावा एक और इसकी क्या विशेषता है, यहाँ पर आपको पता होगा एक नावेव नावेव डेजर्ट है, ठीक है, यहाँ पर नामीबिया के पास में। तो ये काफी ज्यादा सूखा मरुस्थल इसलिए भी है क्योंकि जो ये ड्रैकेंसबर्ग पर्वत है ना, यहाँ से जो हवाएं चलती हैं उनको रोक लेता है और यहाँ तक ये नहीं जा पाती, ठीक है। तो एक प्रकार से ऐसा बोल सकते हैं कि वृष्टि छाया क्षेत्र में है, इस कारण से नावेब डेजर्ट और ज्यादा शुष्क है या फिर सूखा है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला है माउंट कैमरून। तो ये कहाँ पर है? ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है, एक्टिव वॉल्केनो पर्वत है। यहाँ पर आपको तटीय क्षेत्र में ही कैमरून कंट्री है अफ्रीका कॉन्टिनेंट की, तो यहाँ पर तटीय क्षेत्र या अटलांटिक ओशन है पूरा, अटलांटिक ओशन, अटलांटिक महासागर है। तो यहाँ पर ही कोस्टल क्षेत्र के पास में एक एक्टिव ज्वालामुखी पर्वत देखने को मिलता है जिसका नाम है माउंट कैमरून। यह सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है, यह अफ्रीका कैम, अफ्रीका के कैमरून के तटीय क्षेत्र में स्थित है। चार हजार पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है, काफी ऊंचा है चार हजार पंचानवे मीटर। और चूंकि एक्टिव वॉल्केनो पर्वत है तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। माउंट कैमरून, कैमरून कंट्री के अंतर्गत ही एक तटीय क्षेत्र में यह आता है।
<clears throat> इससे ही, इसके पास से होकर लगभग विषुवत रेखा गुजरती है, ये भी आपको पता होना चाहिए, यहाँ से ही निकलती है इस प्रकार से, ठीक है। इसके अलावा अफ्रीका महाद्वीप का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान भी है, चूंकि इक्वेटर के पास है तो अच्छी खासी वर्षा होती है, तो वर्षा के हिसाब से भी काफी ज्यादा वर्षा यहाँ पर इस रीजन में देखने को मिलती है, ठीक है। इसके अलावा एक और है यहाँ पर इथोपिया उच्च भूमि, इथोपिया उच्च भूमि, तो इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? रामदशन, है ना, इथोपिया उच्च भूमि। यहाँ पर देख लीजिए कहाँ पर है ये, <clears throat> यहाँ पर इथोपिया कंट्री है, तो यहाँ पर ये इथोपिया हाईलैंड या फिर उच्च भूमि है, तो यहाँ की सबसे ऊंची चोटी रामदशन है, पैंतालीस सौ तैंतीस मीटर। तो इसकी बस आपको नाम याद रखना है कि इथोपिया उच्च भूमि की सबसे ऊंची चोटी रामदशन है, और यहाँ से ब्लू रिवर, ब्लू नील रिवर का भी ओरिजिन होता है, ठीक है। आपको पता होगा जो मेन नील, नील नदी है विश्व की सबसे लंबी नदी है, ये दो नदियों से मिलकर के बनती है, व्हाइट नील और ब्लू नील, ठीक है। तो ब्लू नील का ओरिजिन यहाँ से ही होता है, ठीक है। अब मुझे आप कमेंट में <clears throat> नील नदी की लंबाई जरूर बताइए, ठीक है, मैं आपको आपके कमेंट पढ़ूंगा, ठीक है। तो नील नदी की आप मुझे कमेंट में लंबाई जरूर बताइए। तो बच्चों ये थे हमारे जितने भी Africa के महत्वपूर्ण माउंटेन है व उनकी माउंटेन पीक्स है महत्वपूर्ण, वो हमने डिस्कस की। जैसे यहाँ पर हमने एटलस पढ़ा, ठीक है, किलिमंजारो पढ़ा, माउंट केन्या पढ़ा, कैमरून पढ़ा, ड्रैकेंसबर्ग पढ़ा, ठीक है। जितने भी महत्वपूर्ण हो सकते थे माउंटेन जहाँ से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सारे मैंने आपको यहाँ पर कवर कर दिए हैं। ऐसे ही एक एक कॉन्टिनेंट, एक एक महाद्वीप के मैं आपको महत्वपूर्ण पर्वत पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही और भी एशिया हो गया, यूरोप हो गया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, तो सारे कॉन्टिनेंट के एक एक करके मैं माउंटेन कवर करवा दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। यदि आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इसके अलावा आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो Root एप्लीकेशन पर मेरा बैच लाइव है, यहाँ पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। तो मुलाकात होगी अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद, जय हिंद। <clears throat>